दोस्तों, अगर आप लोगों के पास भी दोस्तों वंस photo आती है और उसको आप एक बार देख लेते हो और आप उसको रिकवर करना चाहते हो तो मेरी इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना, क्योंकि आज की वीडियो के ऊपर दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप वंस photo को दोबारा आप कैसे देख सकते हैं, कैसे आप उसको दोबारा रिकवर कर सकते हैं। अब दोस्तों आप लोगों को बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें दोस्तों आपको तरीके अलग अलग बताए जाएंगे, लेकिन अगर आप आज की वीडियो मेरी देख लें तो यकीनन दोस्तों आप इस वीडियो को छोड़ के और आप इसके अलावा कोई भी यूट्यूब पर वीडियो नहीं देखोगे, क्योंकि आपकी प्रॉब्लम इसी से आपकी सॉल्व हो जाएगी। आज की वीडियो को आखिर तक देखना है, क्योंकि आज मैं आपको कमाल का तरीका, और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो कमाल लग जाए और इससे दोस्तों आपकी photo, ये वंस photo जो है वो रिकवर हो जाए, तो आप अपनी प्रॉब्लम को और आपने कमेंट सेक्शन में मुझे ख़ास बात लिख के दे देनी है, क्योंकि अच्छा सा कमेंट कर देना है। चले यार बात करती हैं अब हमें करना क्या है। अब सबसे पहले दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूं। क्लिक करने के बाद ये photo ओपन हो चुकी है, देख सकते हो। लेकिन अब मैं यहां से बैक आऊंगा, अब मेरे पास यहां पर दोबारा ये ओपन नहीं होगी। इस पर क्लिक करोगे तो सिर्फ डिलीट का ऑप्शन या शेयर का या जो कुछ भी है तो वो यहां पर सीन देखने को मिलेगा। लेकिन ये मैंने ओपन तो कर ली है, लेकिन अब आऊँगा मैं बैक। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ से दोस्तों आपने सबसे पहले करना क्या है, यहाँ से बैक आना है, ठीक है। यहाँ से मैं वीडियो को थोड़ा सा जो है वो स्किप करूँगा, क्योंकि यहाँ पर ये चीज़ जो है वो आपको यहाँ पर शो नहीं की जाएगी। आपने सिर्फ तीन डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग्स पे क्लिक करना है, और यहाँ से दोस्तों आपको अकाउंट सेक्शन में आ जाना है, या दोस्तों नीचे आना, आपने चैट वाले ऑप्शन के ऊपर आना है, ठीक है। यहाँ से अब आपने photo देख ली है, अब यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर चैट बैकअप का क्लिक करना है और यहाँ से बैकअप ले लेना है। अब जैसे बैकअप लोगे और यहाँ से दोस्तों आपने बैक आ जाना है। अब यहाँ से दोस्तों आपने अपने व्हाट्सअप को जाके प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है। यहाँ से बैकअप आ चुका है, ठीक है हमारा। अब हमें जाना है बैकअप को, मतलब यहाँ पर व्हाट्सअप को अपडेट करना है। अपडेट मैंने पहले कर रखी है, आपने प्ले स्टोर से जाके इसको अपडेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों मैं चलता हूँ अपने फाइल मैनेजर के ऊपर। यहाँ पर दोस्तों जहाँ पर हमारे फोल्डर्स मौजूद होते हैं, अभी आप देख सकते हो फाइल मैनेजर मेरे पास मौजूद है। अब मैंने दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और मेरे पास यहाँ पर इमेजेस आ जाएंगी और यहाँ पर जो फोल्डर्स मेरे बने होंगे वो आ जाएंगे। लेकिन आपको फ़ोन की स्टोरेज के ऊपर आना है, आपने इस पर क्लिक करना है। अब आपके पास यहाँ पर फोल्डर्स आ जाएंगे, सारे फोल्डर्स यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऑल फाइल्स मुझे यहाँ पर शो किया जा रहा है, तो मेरे यहाँ पर फोल्डर्स आ जाएंगे। अब यहाँ से दोस्तों आपको एक एंड्रॉइड का फोल्डर ढूंढना है, ये वाला एंड्रॉइड का है, ठीक है। यहाँ से दोस्तों आप नीचे जाओगे, जहां पर भी जाओगे आपको यहाँ पर एंड्रॉइड का फोल्डर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों पहले आपने यहाँ, यहाँ पर ऑल फाइल्स के ऊपर ढूंढना है। अगर आपको व्हाट्सअप का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाए, यहाँ पर अगर आपको व्हाट्सअप का फोल्डर देखने को मिल जाता है तो फिर आपने यहाँ से ही व्हाट्सअप को ओपन कर लेना है। लेकिन यहाँ से अगर आपको नहीं मिलता है तो फिर आपने सिर्फ एंड्रॉयड वाले ऑप्शन के ऊपर आना है और यहाँ पर आपको मीडिया पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये व्हाट्सअप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको सिंपल व्हाट्सअप को आपने जो वो क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सिर्फ डॉट कॉम ना देखने को मिले, सिर्फ व्हाट्सअप देखने को मिले, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आता हूँ बैक। बैक आने के बाद दोस्तों या आप इसी पे क्लिक कर सकते हैं, इसमें भी आपकी फाइल जो है वो जो भी फोटोज़, वीडियोस, ऑडियो कॉल्स होती हैं वो सारी सेव हो जाती हैं। लेकिन आपने यहाँ पर आना है भाईजान, फ़ोन की स्टोरेज से क्लिक करना है और यहाँ पर मुझे व्हाट्सअप का यहाँ पर ही शो किया जाता है ऑल फाइल्स में, और यहाँ पर मुझे नीचे जो है वो ये व्हाट्सअप का ऑप्शन देखने को मिला, मैं इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर भी दोस्तों मुझे मीडिया का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, ये दो जगह पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर मुझे वॉलपेपर का हो गया, व्हाट्सअप की जितनी भी चीज़ें मुझे यहाँ पर सेंड की गई हैं वो यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर दोस्तों मुझे व्हाट्सअप इमेजेस का ऑप्शन देखने को मिला, मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर जो मैंने मुझे इमेजेस यहाँ पर सेंड की गई थी वो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और इसको मैं ओपन करता हूँ। ये वाली वो इमेज है जिसको यहाँ पर वंस photo के ऊपर सेंड किया गया था। अभी मैं आपको याद दिलवाता हूँ, यहाँ पर अभी देखेंगे कि यहाँ पर मैंने इसको ओपन नहीं किया क्योंकि ओपन ये हो, अब एक बार ही हमने ओपन किया और यहाँ पर ये पहुंचा, लेकिन वहाँ पर ये आपके व्हाट्सएप पर जो ऑडियो होती है, जो photo आती है, जो वीडियो होती है, जो कुछ भी आता है वहाँ पर सेव होती रहती है। अब वहाँ जाकर भी इसको आप इजीली देख सकते हैं। हाँ, अगर आपको ये वीडियो पूरी अच्छी लगी है तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए गाइस यार, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।